नमस्कार बच्चो थ्री वीमिय जामिती यानि थ्री डाइमेंशनल जो मैट्टी ये टॉपिक हमारा चल रहा था और पिछले वीडियो में हमने लाइन डिस्कस की थी यानि जो 3D यानि स्पेस में जो लाइन्स होती है उनके एक्वेशन कैसे बनती है किस किस तरह से अब हम अगले टॉपिक पर आते हैं प्लेन यानि तल पर यानि को भी 3D फिगर 3D में 3D डाइमेंशन में प्लेन की एक्वेशन कैसे कैसे निकाली जा सकती है और क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए जिससे हमें इक्वेशन निकाली जा सकती है अब जैसे आप यह पेपर दे यह पेपर है खुई डूसरा पेपर लाती हूं यह पेपर को अगर मैं यूं कर दूँ तेडा तो इस तरह से यह एक प्लेन बन गया एसे टेडा कर दिया तो यह एक प्लेन बन गया और इस तरह से यह अलग plane तो यह different different direction में plane है तो plane की equation निकालने का क्या मतलब होता है plane की equation का मतलब होता है कोई ऐसा सूत्र जिसमें उस plane पर यह plane है और यह plane का मतलब यहीं खतम नहीं हो गया इसकी boundary यहीं खतम नहीं हो गया यह plane जो है, इसका मतल़ है यही है नहीं, यह अनन्थ तक चला गया, 4 तरफ से यह अनन्थ तक चला गया है, तो यह कोई plane है, इस तरह से, तो plane का मतलब होता है, इस plane पर पड़ने वाले जहां अनन्थ तक जा रहा है, प्रते एक बिंदू, कहीं भी एक पैन रखूँ तो हर जगह वो एक बिंदू कहलाएगा एक ऐसा सूत्र, एक ऐसा समीकरण जो उन सभी बिंदूओं को दर्शा सके वो हमारा प्लेन कहलाता है तो किसी प्लेन की equation को find out करने के लिए तीन रूप में हम समीकरण ग्याद करते हैं यानि तीन रूप में अगर हमें मिलेंगी तो हम उनका डारेक्ट equation निकाल लेंगे फॉर्मिले से और वो फॉर्मिले कैसे बनते हैं ये भी बताएंगे आपको तो पहला जो है कि एक तो हमें पता होता होना चाहिए नॉर्मल टू प्लेन यानि प्लेन पर लंब हो नॉर्मल टू प्लेन यानि जो तल है ये मालो ये तल है तो इस पर हमें जो नॉर्मल होता है नॉर्मल से मतलब एक ऐसी रेखा जो लंब पर जो उस पर 90 डिगरी का कौन बनाएं अगर ये आपका तल है तो ये जो pen है ये 90 degree का कोण बना रहा है यहां यहां तो ये जितने भी कोई भी इसके किसे भी point पर एक ऐसी line ये pen रख दूं इस तरह से कि ये आपका 90 degree का कोण बना रहा है इधर 4 इदर सभी direction में तो इस तरह का कोई भी अगर आपको plane पता हो मानलों इस plane का समीकरन निकालना है एक तोस पर normal का पता हो और उसका distance from origin उसका उसकी दूरी पता हो distance from origin पता हो कि उसकी मूल बिंदू से दूरी क्या है वो दी हो और normal to plane दिया हो नॉर्मल का मतलब होता है अभिलम इंदी में से हम बोलेंगे अभिलम यानि वो वेक्टर जो plane कर plane पर perpendicular हो और उस plane की दूरी हमें दी हो तब हम उसका समीकरन तल का समीकरन निकाल सकते हैं अभिलम पता हो और distance from origin पता हो यानि दूरी पता हो दूसरा तरीका है कि वो plane किसी बिंदू से निकल रहा हो किसी पॉइंट से निकल होके जा रहा हो यानि अगर यह plane की equation निकाल नहीं है तो इस पे एक point पता है कि यह point है और इस point से यह जाएगा दूसरा उसका अभी लंब पता हो और एक ऐसा वेक्टर पता हो या ऐसी रेखा जो तल पर 90 डिकरी का कौन बनाए या लंब हो मतलब कि उस तल का समी ये याद करना जो किसी बिन्दु से होकर जाए और कोई हमें डारेक्शन दे रखी है कोई हमें रेखा दे रखी है कोई हमें वेक्टर दे रखा है उस पर वो लम हो, तीसरा जो सूत्र बनेगा, वो की एक तल का समीकरन निकानला है, जिस पर तीन बिंदू दे रखें, और तीन बिंदू A, बिंदू B, बिंदू C, तीन बिंदू, और तीनों बिंदू A संग रेक हो, यानि एक लाइन में ना हो, आ, संग रेक, सोरी, आ, संग रेक, तीन बिंदू, जैसे इस तल का समीकरन निकानला हो, और उस पर ये बिंदू A पता हो, ये बिंदू B पता हो, तो तीसरा बिंदू C जो है वो इस AB के लाइन में नहों कहीं भी हो तो ये बिंदू C पता हो तो तीन बिंदू अगर हमें पता हो तब भी हम तल का समीकरण निकाल सकते हैं तो कहने का मतलब यह है कि किसी प्लेन का समीकरण निकालने के लिए या तो हमें उस प्लेन पर अभिल कोन बनाता हो और वह यूनिट व्यक्टर हो दूसरा यह वह 90 का कौन बनाता हो और उसकी दूरी ओरिज़न से पता हो दूसरा तरीका यह है कि वह किसी बिंदू से होकर गुजड़ता हो तो मैं पहले पॉइंट पे आती हूं कि जब आपको अभिलम दिया हो अभिलम और मूल बिंदु से दूरी दी हो तो पहले वाला पॉइंट इसका कैसे हम निकालेंगे तो हम कहते हैं तो हम अपके कहते है कि मान लीज़े दूरी जो दूरी है मूल बिंदु से दूरी मूल बिंदु से दूरी स्वारी दूरी आपको डी दे रखी है और अभिलम जो है वो आपको अनकेप दे रखा है एनकेप ऐसा वेक्टर है फिर से बता रही हूं एनकेप ऐसा वेक्टर है जो प्लेन के लंब है यानि तल के पर 90D करे का गोंड बना रहा है लेकिन जिसकी लंबाई जो है कितनी है इकाई सदेश है अब मैं इसको आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रेंग करने की कोशिश करती हूं थोड़ा सा मुझे यहां कैमरे में इसमें दिक्कत हो रही है यह आपका मैंने 3D सिस्टम बनाया है यह रह 3D सिस्टम यह X-axis नीचे यह गुलाबी सी रंग की X-axis है यहरी Y-axis और यह उपर की तरफ आपकी Z-axis आ गई यह X-axis यह चली गई इधर से बढ़ते हैं आगे तक यह यह Y-axis यह से यह बढ़ा गई और Z-axis ओपर भी और जुमिन में भी इसमें पेपर की नीचु की तरफ भी जा रही है अब आपको एक plane का समीकरन गयाद करना माली जी ये plane का समी करण ये plane है आपका ये paper है तो ये इस तरह से plane जा रहा है अब ये सिर्फ मैं फिर बता रही हूँ plane का मतलब ये नहीं हो ता कि किनारियों पर यहीं रुग गया ये अनंतक बढ़ता चला गया लेकिन हम उसे अनंतक नहीं दिखा सकते तो अब आपका यहाँ पर ये मूल बिंदू है यहाँ मूल बिंदू से यहाँ पर इस लंप पर ऐसे करके एक ऐसी direction ड्रॉ करेंगे तो ये जो 90 degree का कोन बनाएगा तो यहाँ से और ये बिंदू जहाँ पर ये pen टच हो रहा है अब ये pen हमने क्या माल लिया ये बिंदू जो हमने है ये मूल बिंदू तो ये हो गया और ये pen जहाँ टच कर रहा है इस तरह से तो जहाँ भी टच कर रहा है ये point जो है जहाँ टच कर रहा है ये आपका N हो गया अब इसी चीज को मैं आपको यहाँ से दिखाती हूँ तो ये plane है इस plane पर आपका ये बिंदू N है और इस तरह से ये आप समझ गया होँगे तो कहीं से मूल बिंदू से यहाँ आ रहा और ये 90 degree का कोण बना रहा है पूरे की पूरे plane से तो इसी को अब हम इसी चीज को मैं पेपर पे बना के दिखाती हूँ कि ये थी आपकी x-axis ये है y-axis ये है z-axis अब यहाँ कोई plane है plane ऐसे दिखा देती हूँ मैं अब ये बिंदू O है बूल बिंदू और ये जो plane था इस plane पर ये बिंदू N है ये बिंदू N तो ये on जो है O N वेक्टर जो है ये कितना होगा इसकी दूरी तो D हो गई और इसके डारेक्शन क्या हो गई N-cap ये आप समझ गए होंगे फिर से देखो ये आपका x-axis, y-axis, z-axis ये plane था इस plane से ये मूल बिंदू इधर मूल बिंदू से ये जो आपका पैन का जो निप छूरा है वो बिंदू N हो गया तो O हो गया मूल बिंदू N हो गया पैन का टिप ये जो दूरी हुई ये दूरी D दे रखी है और चुकि N-cap क्या है ऐसा वेक्टर जो इस plane के 90 डिगरी का कोण बनाए तो ये जो वेक्टर होगा इसकी डारेक्शन क्या हुई N-cap क्योंकि N-cap सिर्फ क्या बता रहा आपको उसकी डारेक्शन और दूरी क्या बता रही है वो D है तो O-N कितना हुआ D-N-cap अब इस plane पे कोई भी बिंदू हमने P ले लिया ये कोई भी बिंदू है तो ये O-P vector जो हो गया वो इस बिंदू P कर स्थिती सदेश हो गया तो अगर आप P-N को join करें तो बिंदू P किस पे है इस plane पर बिंदू N कहां पर है इस plane पर ये बिंदू N है ये बिंदू P है तो P-N जो रेखा है वो कहां पर है यहा का उस plane के उपर है और O-N बिंदू जो है वो उस plane पर 90 degree का कोण बना रहा है इसका मतलब जो P-N vector है आपका जो P-N या N-P vector कहां देती हो एक ही बात है N-P vector है वो perpendicular है O-N vector के सीधी से बात हो गई तो इसका मतलब अगर ये दोनों एक दूसरे पर लंब है तो N-P vector dot O-N vector किसके बराबर होगा 0 के क्योंकि दो vector अगर एक दूसरे पर 90 degree का कोण बनाते हैं तो उनका स्तिती सदिश क्या होगा अगर दो vector एक दूसरे पर 90 degree का कोण बनाते हैं तो उनका स्तिती सदिश होगा आपका उनका dot product 0 होगा, तो अब np vector जो है dot on vector कितना हो गया, 0, on जो है किसके बराबर है, d into, d into किसके, n cap के, या मैं पहली बता चुकी हूँ, तो हम लिख सकते है, np vector को op vector minus on vector dot, यह हो गया, d into n cap, बराबर 0, पूरे को d से भाग दे दिया, क्योंकि d जो है, दूरी 0 के बराबर नहीं है, अगर वो मूल विंदू से नहीं जा रहा, तो पूरे को से भाग दे दिया, तो op vector कितना हुआ, r vector क्योंकि p हमने माना कोई भी बिंदू किस पर, तल पर, और p को हम चर बिंदू लेते हैं, तो p का स्तिती सदेश, हम हमेशा r vector मान के चल रहते हैं, यानि op vector किसके बराबर होगा, r vector, तो r vector minus on vector कितना हुआ, आपका अभी बताया था, d n cap dot n cap बराबर 0, अगर multiply करेंगे, तो r r vector dot n cap minus d, d तो सिर्फ दूरी है, vector नहीं है, n cap dot n cap बराबर 0, n cap dot n cap कितना होगा, 1, क्योंकि ये unit vector है, unit vector के dot product जो है, दोनों एकी direction में है, कितनी होगी है, 1 होगी, तो यह होगा, r vector dot n cap बराबर d, तो यह आपका समीकरण बन क्या है, वेक्टर equation बन क्या है, तो फिर से मैं इसको आपको, इसको repeat करती हूँ, तो एक, तल का समीकरण, यानि, equation of plane, और वो भी vector equation, सदिश समीकरण, जो किसी n cap vector पे, यानि वो तल n cap पर लम है, तो अभी लम बोलते हैं से, अभी लम vector है यह, n cap, n cap अभी लम है, उस तल पर जो भी तल चाहिए, और d जो है, तल की, मूल बिंदू से, दूरी है, तब vector equation होगी, r cap dot n cap बराबर d, यह आपका vector equation होगिया, अब इसी को अगर हम Cartesian form में लाएंगे, यानि कार्तिक रूप में लाएंगे, कार्तिक तल में, कार्तिक रूप में समीकरण, कार्तिक रूप में समीकरण आएगा, तो r vector क्या मानते हैं, यानि कोई भी बिंदू और कोई भी बिंदू, तो P हम क्या मानते हैं, X, Y, Z, तो R वेक्टर आपका हो गया, XI, प्लस Y, J, प्लस Z, की, N, कैसा वेक्टर है, 21 सदिश जो आपके प्लेन पर लंब है, तो अगर 21 सदिश है, तो उसे मानूंगी, L, M, और N, क्या होंगे, दिक कोजिया होंगे, दारेक्शन को साइन्स होंगी, एक वेक्टर की जो उस तल पर लंब हो, जो तल का समिकरन हमें निकालना है, जो प्लेन का एक्वेशन हमें निक परपेंडिकुलर है, एक वेक्टर N-CAP, और चुकि N-CAP है, यानि 21 सदिश है, तो L, M, और N जो है, वो डारेक्शन को साइन्स बन जाएंगे, अगर ये 21 सदिश नहीं होता, तो L, M, N जो कोफिशेंट है, ये डारेक्शन रिशियोज होते, चुकि N-CAP का मतलब होता है, इ अगर ऐसी स्दिश आती है, तो ये ही डारेक्शन रिशियोज जो होते थे, वो क्या बन जाती है, डारेक्शन को साइन्स बन जाते है, डी दूरी है, तो अगर हम यहां रखेंगे, आर की जगे, XI प्लस YJ प्लस ZK, डॉट L I प्लस MJ प्लस NK, पराबर D, D आपकी दूरी है मूल बिंदू से प्लेन की, दूरी का फिर बतारी हो, मतलब होता है, मूल बिंदू से प्लेन पर परपेंडिकुलर जो लाइन जाएगी, और जहां भी वो उसका टेच करेगी प्लेन को, उस बिंदू से, उस पॉइंट से, मूल बिंदू यानि ओरीजिन का जो डिस्टेंस ह है वो ही distance कहलाता है तो अब इसे अगर हम डॉट प्रोड़क्ट लेंगे तो यह बन जाएगा LX प्लस MY प्लस NZ बराबर D यह उस equation यह equation of plane है यह उस तल का समीकरण है जिस पर अभिलम वेक्टर के direction कोसाइन्स ते कोजिया L M और N है और जिसकी plane से दूरी D है तो यह आपका डारेक्ट समीकरण बना था तो अगर आपके कोशन ही आता है कि जैसे इन्होंने example 13 दे रखा है कैते वेक्टर equation बताओ उस plane की जिसका distance जो है D दे रखा है 6 upon under 29 और जिसका वेक्टर equation जो है जो वेक्टर नॉर्मल है नॉर्मल से मतला अभी लंब है अभी लंब का समीकरण दे रखा आपको 2y माइनस 3j प्लस 4k तो अब आप देख रहे हो इनका जो कोफिशेंट्स का यानि यह अगर जो वेक्टर है यह वेक्टर जो भी है इसको मैं अगर पी वेक्टर मान लेती हूं तो आप देख रहे हो यह यह अगर नहीं है क्योंकि इन सबका जो इस वेक्टर की जो लंबाई है वो वन नहीं है यानि यह 11 सदेश नहीं है तो पहले इसको 11 सदेश में तो यह n-cap बन जाएगा अब अभी तक यह direction ratios थी अब यह क्या बन गई यह direction cosines बन गए है तो यह n-cap आ गया तो अगर हमें कहते हैं इसके vector equation निकालना तो यह वाला सुत्र लगाएंगे formula लगाएंगे तो आपकी equation होगी r-vector dot n-cap की जगा आएगा 2i upon under root 29 minus 3 upon under root 29 plus 4i upon under root 29 is equals to distance जो दे रखा वो दे रखा 6 upon under root 29 तो यह आपकी vector equation इस तरह से रही तो यह तरीके हैं अब आपका समीकरन निकाल सकते हैं और आपको questions कराएंगे तो उसी तरह से और समझाएगा अब आते हैं second form कि अब हमें मानली जी यह नहीं दिया हमें कहते हैं उस तल का समीकरन बताईए जो second point है उस तल का समीकरन बताईए जो किसी बिंदू P से होकर P तो नहीं लेंगे से हम ले लेते हैं किसी बिंदू A से होकर जाता है क्योंकि P को हम लेते हैं चर anticipation हमें बिन्दू एक रखा है यानि वह तल बिन्दू एक सितिस दे रखा है यानि ओए वैक्टर कर गार्खशका में यह सकते हैं तो मतल इनल्टीट में अ欸 यानि यह आपको एक n वेक्टर दे रखा है कहरें यह समी करने यह एक वेक्टर है एक तल बताओ जो इस पर लंब हो तो इस पर लंब जितने भी है यह वेक्टर भी इस पर लंब है यह वेक्टर भी इस पर लंब है यह वेक्टर भी इस पर लंब है और चूकि ये लाइन यहां तक खतम नहीं हो गई अंद्वी, यह तो अनंद तक यहां जा रही है, अनंद तक नीचे जमीन में उच जाएगी, तो जितने भी ये पेपर रखे हैं आप देख रहे हो, आप ये देख रहे हो, नीचे ये वाला पेपर भी इस पर लम है, ये इस बिंदु से होकर जा रही है, तो इस बिंदु से जाए तो अभी कैसा होगा? तो अब मैं इसको आपको इसी चीज को ट्रिगर बना के दिखाने की कोशिश कर रही हूँ आपके बार X-axis, Y-axis, Z-axis को थोड़ा दूसरे डंग से ले रही हूँ मैं X-axis को मैंने यहां ले लिया यह X-axis है, यह Y-axis हो गया, यह उपर Z-axis हो गया हाला कि इससे कोई फरक नहीं पढ़ता, आप किसी भी डारेक्शन में ले ले बस उनका रोटेशन रूल आपको पता होना चाहिए अब यह एक प्लेन है अब यह 3D फिगर है, से चमन्य की कोशिच करिएगा यह कोई प्लेन है, यह मूल बिंदू था यह कोई प्लेन है, यानि यह प्लेन इस बिंदू A से जाता है तो यह OA Vector जो होगा, OA Vector इसका स्थिति सदुदिश A Vector है दूसरा यह जो प्लेन है, यह इस पर एक Vector जा रहा है, N Vector जो इस प्लेन पर 90ज डिगरी का कोण बना रहा है अब हमने इस पे कहीं भी एक पॉइंट ले लिया P और इस P के कॉडिनेट क्या होगे? X, Y, Z तो O, P वेक्टर जो है क्या होगा? बिंदू P का स्तिती सदिर जिसको हम जनरली क्या मानके चलते हैं? R वेक्टर जिस तरह से बिंदू P X, Y, Z लेते हम कार्थिक फॉर्म में उसी तरह से वेक्टर फॉर्म में चर बिंदू को हम R वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं तो यह आपका हो गया R वेक्टर उप अब यह AP को अगर मैं जोइन करती हूँ तो यह AP जो है चुकि बिंदू AB पर है बिंदू P भी इस प्लेन पर है तो यह AP को यह आपका यह पेपर है एक प्लेन है इस प्लेन पर एक बिंदू यहां डालू और एक बिंदू यहां डालू तो इस AP जो लाइन बनेगी यह इसी प्लेन पर ही बनेगी इस से बाहर में इसके इस पे यह जो रेखा बनते आ रही है यह इस plane से या कागत से बाहर में ही जाएंगे सारे point जो है वो इसी plane पर रहेंगे तो कहने का मतलए यह जो AP vector है यह किस पे इस plane पर है और यह जो N vector था इस plane पर लंब है अब N vector इस plane पर लंब है AP इस plane में ही है तो यह माल लीजे vector आपका N vector है अब इस plane में एक रेखा यह जारी यह इस पर 90 degree बनाएगी एक रेखा यह जारी यह इस पर 90 degree बनाएगी यह रेखा यह 90 यह जतनी भी रेखा हैं दिखनी है जो इस कागज पर खिची हुई है वो सब, सब जगए ये 90 डिगरी का कोण बनाएगी तो इस तरह से AP किसके N वेक्टर के क्या होगी परपेंडिकलोर होगी इसका मतलब AP dot N वेक्टर कितना होगया 0, जब दो वेक्टर लंब होते हैं दूसरे पर तो उनके dot product हमेशा क्या होता है 0 होता है यह आपको समझ आ गया अब AP को हम लिखेंगे OP वेक्टर माइनस OA वेक्टर N वेक्टर आपको दही रखा है बराबर 0 योग्या R वेक्टर माइनस A वेक्टर dot N वेक्टर बराबर 0 तो यह उस रेखा का समी उस तल का समी करण हो गया यह एक्वेशन वेक्टर एक्वेशन of plane हो गई जो किसी बिंदू A वेक्टर से होके गुजरता है वो plane और किसी N वेक्टर के वो plane परपेंटिकुलर है तो अब इसको कार्टिक फॉर्म में अगर हम करेंगे तो अब यह बिंदू A हमें दिया हुआ है तो मान लीज़े बिंदू A के coordinate X1, Y1, Z1 है N वेक्टर अब की बार unit वेक्टर नहीं है पिछले वाले में N वेक्टर unit वेक्टर था यानि जिसकी लंबाई 21 दिश थी उसकी लंबाई सिर्फ एक मात्रक थी N वेक्टर अब कोई भी वेक्टर आब यह नहीं कहरें कि यह काई सादिश है तो अगर इसके इस N वेक्टर को हम ले लेते हैं AI प्लस BJ प्लस CK आप स्मॉल में भी ले सकते हो यहां तुमारी किताब में NCRT में कैपिटल दे रखा था इसलिए मैंने capital ले लिया वरना हम generally small मानते हैं यहनोंने capital लिया था इसलिए हमने यह ले ले लिया कोई बड़ी बात नहीं छोटा लेलो बड़ा लेलो तो इस तरह से और R यह R जो है P का स्तिती सदिश होता है तो P को हमने क्या मानते हैं हमेशा XYZ तो इससे R माइनस A वेक्टर कितना बना OP माइनस OA वेक्टर R वेक्टर माइनस A का तो यही मतलब हुआ OP का मतलब XI प्लस YJ प्लस ZK माइनस OA का X1I प्लस Y1J प्लस Z1K इस तरह से यह हुआ X माइनस X1I प्लस Y माइनस Y1 J प्लस Z माइनस Z1 K तो यह R माइनस A वेक्टर हुआ N वेक्टर यह है अगर इसमें यहां रख दें तो R माइनस A की जगतों में लिखेंगे यह X माइनस X1 I प्लस Y माइनस Y1J प्लस Z माइनस Z1K डॉट A I प्लस B J प्लस C K बराबर 0 तो इस तरह से बना A टाइमस ओफ X माइनस X1 I I तो कतम B टाइमस ओफ Y माइनस Y1 C टाइमस ओफ Z माइनस Z1 बराबर 0 तो यह जो समीकरण आया यह कार्टेशन फॉर्म में कार्टिक तल के रूप में एक समीकरण है उस तल का उस प्लेन का जो किसी बिंदू X1, Y1, Z1 से होकर बुजरता है और जो किसी वेक्टर या किसी रेखा पर लंब है जिसके direction ratios यानि दिख अनुपाथ है A, B, C अब के बाद शब्द मैंने यूज किया है direction ratios यह direction ratios कहलाएंगे अगर इनका n-cap का जो modulus अगर 1 होता तो यही A, B, C को हम direction cos कहने लगते पर अगर यह 1 नहीं है तो यह direction ratios कहलाएंगे तो इस तरह से यह आपका दूसरा form हो गया तो अगर आपको यह दिया है कि उस फलाना किसी तल का समय करण ग्याद कीजिए किसी plane का equation find out कीजिए जो किसी given point जिससे होके जा रहा है होकर गुजर रहा है वो x1, y1, z1 उसके coordinate से और किसी plane पर या किसी किसी रेखा पर किसी line पर perpendicular है जिस्ट line के direction ratios ABC हैं तो यह आपकी equations बन गई यह था आपका second type और तीसरी equation तब जब आपको plane में तीन point पता हूँ तो यह तीसरा है कि जब आपको दे रखा एक point A दे रखा है जिसके coordinate है x1, y1, z1 या पहले मैं इसको और दोनों form एक साथ ले जलती हूँ A का जो क्या कहते हैं स्तिती सादेश है यानि OA vector क्योंकि vector form में भी देना है A vector है दूसरा विंदू भी दे रखा है जिसके coordinate है x2, y2, z2 इसके जो vector form में अगर हम लिखते हैं तो इसके coordinates O भी vector बलबी vector माल लिया यानि मूल विंदू से B तक इसके स्तिती सादेश और कोई विंदू C दे रखा है तीन point दे रखें पस शर्ट यह है कि तीनों की तीनों एक line में नहीं होने जाएं OC vector कितना हुआ C vector अभी आपका plane है ये बिंदू A ये बिंदू B ये बिंदू C तीनों एक line में नहीं है तीनों के आपको स्तिती सादेश वो दे रखें स्तिती सादेश यहां कहीं पर मूल बिंदू है मालो तो O A vector कितना हुआ A vector O B vector कितना हुआ B vector OC vector हुआ C vector यानि बिंदू O से जो जोडती हुए देखा है वो vector हुई अभी इसी plane पे हमने कोई बिंदू P ले लिया तो इसका मतलब बिंदू P बिंदू A बिंदू B बिंदू C चारो इसी plane पर है और यह बिंदू बिंदू P क्या है कोई भी बिंदू लिया जा सकता है इसलिए बिंदू P क्या हो गया चर बिंदू इसको हमेशा X Y और Z मानते है ओके अब यह हो गई B A रेखा यह हो गई C A रेखा यह हो गई P A तीनों को मैंने A से जॉइन कर दिया आला कि आप किसी और को भी जॉइन कर सकते है यह तीन रेखा है आपको दिख रही है तीन line segments दिख रही है यह vector A B है या भी यह कह लो यह vector A B और यह vector A C अगर A B और A C का मैं cross product लो vector A B और vector A C का cross product लो तो इसका जो vector बन क्या आएगा A B cross A C cross product का जो vector बन क्या आएगा यह कहां आएगा इसकी direction क्या होगी इसकी direction ऐसी होगी जो A B और A C दोनों पर लम हो तो A B और A C इस plane पर लम है वो रेखा वो direction जो AB पर 90 बनाती हो AC पर 90 बनाती हो तभी संभव है जब वो इस plane पर ही 90 degree का कोण बनाती हो तो यह यानि AB क्रोस AC कौन सी इस तरह का vector है जो 90 degree का कोण बनाएगी इस plane से इस समतल से और अगर इस समतल से 90 degree का कोण बनाएगी तो definitely AP जो line इस समतल में थी इस से भी 90 degree का कोण बनाएगी इसका मतलए AB क्रोस AC पर्पेंडिकुलर होगा किसके? अगर यह इसके पर्पेंडिकुलर है तो सीधी सी बात है AP dot AB cross AC कितना होगा? 0 बाई इस AB cross AC को मैं vector P मान रही हूँ let's suppose तो vector P है small P या कुछ और ले लेती चलो क्यों ले लेती हूँ? क्योंकि P आप वहाँ से confused ना हो जाएके तो इसका मतलब AP vector dot Q vector कितना होगा? 0 इसका मतलब AP dot AB cross AC कितना होगा? 0 अब AP को लिखेंगे हम OP minus OA OB को लिखेंगे OB minus OA cross OC minus OA पराबर 0 OP vector को हम R vector से denote करते हैं यह A vector योगया B minus A cross C minus A तो यह जो आपका समीकर्ण बनके आया यही यह आपकी vector equation होगी सदिश समीकर्ण होगया सदिश उस तल का plane का जो किसी बिंदू A, B और C से तीन S-M-Rick non-colinear point ABC से होकर निकलता है और अब अगर इसी को हम convert करेंगे किस फॉर्म में? Cartesian form में तो यह equation कैसे लिखी जाएगी वो देखिए अब मैं direct कर रही हूँ वेक्टर A का मतलब हो गया XI plus YJ plus ZK इसी तरह से वेक्टर भी X1, sorry, X1I, Y1J, Z1 X2Y, Y2J, Z2K और C वेक्टर हो गया X3I, Y3J, Z3 R माइनस से का मतलब हो गया direct करें X माइनस X1 I plus Y माइनस Y1J Z1J, Z1-Z1K dot B-A, B-A यानी X2-X1, X2-X1I plus Y2 माइनस Y1J plus Z2 माइनस Z1K cross cross product है ये तो यह से लिए मैं इसको curly bracket ले लिया था अब C माइनस A का मतलब C वेक्टर माइनस A वेक्टर यानी X3 माइनस X1 I Y3 माइनस Y1J Z3 माइनस Z1K बराबर 0 यह आपका समी कर्म इस तरह से बना अब आप cross product आपको याद है मैं फिर से आपको याद ला लेते हैं दूसरे पेपर पे अगर एक वेक्टर A A1I plus A2J plus A3K था दूसरा वेक्टर B था B1I plus B2J plus B3K तो आप A cross B को सारनेक रूप में कैसे लिखते थे I, J, K A1, A2, A3 B1, B2, B3 ऐसे लिखते थे यह A cross B को लिखने का तरीका है तो इसी तरह से अगर मैं इसको cross product में लिखूंगी तो X minus X1 I plus Y minus Y1 J plus Z minus Z1 K और यह हो गया आपका dot I, J, K X2 minus X1 Y2 minus Y1 Z2 minus Z1 यह X3 minus X1 Y3 minus Y1 Z3 minus Z1 बराबर 0 अब जब इनका dot product लेंगे आप पहले इसको solve करेंगे तो I into Y into Y minus Y into Y minus J into J के coordinate से आएंगे फिर K के आएंगे आएंगे और फिर उसके बाद I से product करके तो यह result same आएगा मैं इसको बहुत खोल के नहीं बता रही आपको तो इसका जो result आएगा ultimately वो ऐसे आएगा असल में पहले triple product भी नहीं होती थी थी इस बा तो इसलिए मैंने इसको direct लिख दिया यानि इनका triple product करेंगे तो यह I, J के replace इसके coordinate से हो जाएगा तो X minus X1 Y minus Y1 Z minus Z1 X2 minus X1 Y2 minus Y1 Z2 minus Z1 और X3 minus X1 Y3 minus Y1 Z3 minus Z1 बराबर 0 यह Cartesian form होगी उस रेखा का जो तीन बिंदों से होकर जाता है तो यह तीन तरह से आपके समीकर्ण बन के आएं इन समीकर्णों तो याद करेंगे जब आपको तीन बिंदो A, B, C दिया होता है तो किसको A माने, किसको B माने, किसको C माने से कोई फरक नहीं पड़ता आप किसी को भी मान लो, किसी को भी मान लो, किसी को भी C मान लो और यहाँ इस form में, Cartesian form में डारेक्ट यह सूत्र लगा देंगे और अगर vector form आता है तो आप यह सूत्र लगाएंगे इस तरह से आपकी तल का समीकर्ण यानि equation of plane you can find out तो यह था आपका equation of plane find out करने के लिए In any case, तीनों में से कभी भी आप equation of plane निकालते हैं और खासकर उसे निकालते हैं कार्थिक रूप में तो वो ultimately solve करने के बाद आपका समीकर्ण बन जाता ax plus by plus cz plus d बराबर 0 जहां तो यह जो आपका समीकर्ण बन के आता है यह आपका general equation यानि व्यापक समीकर्ण होता है plane का यानि तल का इसे देखते हैं आप यह पैचानेंगे a, b, c आपका उस वेक्टर के आपके direction कोसाइन से हैं जो plane पर perpendicular है a, b, c और d उसका मूल बिंदू से दूरी है तो अगर इसको intercept form में अगर लाना है यानि यह plane आपको दे रखा है और x-axis पे कितना कटान करता है y-axis पे कहां काटता है, z-axis पे क्या काटता है तो इसका जो कटान का form होगा यानि यह x-axis है, यह y-axis है, यह z-axis है let's suppose यह x, यह y, यह z-axis है और यह एक plane है तो x-axis पे यह जो दूरी मानली यह a काटता है y-axis पे b काटता है, z-axis पे c काटता है तो यह a पर जो point है, यह बिंदू जो है इसके coordinates क्या होंगे, a, 0, 0 यह y पर यह point है, यह a मानले लेते हैं यह a तो खेर हमने ले रखा है, p, q, r मानले लेते हैं let's suppose इसे, तो q कितना होगा, 0, b, 0 और z कितना होगा, 0, 0, c तो जब यह point a निकालना हो, तो इस point को अगर हमें यह रखोंगी तो ax, यानि a, a तो कि यह point जो है, यह plane पर भी है और किस पे, x-axis पे भी है काटते में यह कटान बिंदू है, plane का और x-axis का तो a, a, plus b, into 0, plus c, into 0 plus d, बराबर 0, d, 0 नहीं हो सकता, क्योंकि d, 0 हुआ, इसका मदला, यह तल कहां से होके कज़र है, मूल बिंदू से तो फिर मूल बिंदू से दूरी d हो जाएगी, तो जब मूल बिंदू से जाएगा, तो x-axis, y-axis, z-axis, तीनों को मूल बिंदू पे ही काटेगा तो इस तरह से, जो a हुआ, वो हुआ, minus d upon a और इस इतरह से, जो b हुआ, यहाँ पर रखेंगे, निकानले पर, जो b हुआ, इसके कॉर्डिनेट, तो यह होगा, minus d upon b और जो c हुआ, वो होगा, minus d upon c, तो इस equation को, अगर, यह है, ax, plus by, plus cz, बराबर minus d लिखती हूँ, और सबको minus d से भाग देती हूँ, तो ax upon minus d, plus by upon minus d, plus cz upon minus d, बराबर 1, और यह होगा, x upon minus d upon a, plus b, y upon minus d upon b, plus z upon minus d upon c, बराबर 1, और यह आपका क्या था? x intercept, यह y intercept, तसी होगया, z intercept, तो इस रूप में यह आपका समी करनगा रखा जातا है, तो सीरा आपका यह कह सकते हैं, कि x axis पे कितना यह intercept काटती है, a, उसकी लंबाई a है, y axis पे जो इंटरसेप्ट काथ यह उसकी लंबाई भी है उसकी नंबाई C है तो यह आधका आधका समीकरण था क्लीन का यह बिल्कुल कुछ हट तक ऐसा ही मिलता है पर में प्लेइन की इक्वेषिन फिरीडी में बहुत कुछ ऐसी होती है काभ हट तक मिलती है तो अब जब questions करेंगे तब आपको और समझ आएगा इसके बाद अगले topic पर आते हैं दो रेखाओं का समतलिय एकी तल पर समतलिय होने का प्रतिबंद मतलग coplanarity of two lines दो रेखाओं हैं एक रेखा ये है आपकी एक रेखा ये है ये दोनों एक ही पेपर पर हमने ड्रॉ की है तो ये एक ही पेपर पर होगी ये कैसे पता चलेगा क्या condition होगी तो ये रेखा हमने मानली दी हुई है आर वेक्टर बराबर एवन प्लस लेमडा बीवन इसका मतलग ये जो रेखा है इस पर कही न कहीं एक पॉइंट है इसको मैं ए मानल लेती हूँ और इसका जो स्थिती सादेश है वो एक एप है यानि वेक्टर उसका एक एप है गवन होता है वो भी वन वेक्टर से इसी तरह से ये दूसरी लाइन है इसका एक्वेशन अगर है एक टू वेक्टर प्लस लेमडा बी टू वेक्टर तो इसका मतलग ये रेखा किसी पॉइंट ये आपको दिया हुआ है अब आपको ये बताना है कि ये दोनो की दोनो लाइन एक ही प्लेन में है तो कौन से स्थितिम होगा अब आप देखें मैंने ये ए और एडैश को अगर जॉइन कर दूँ तो ये एडैश जो है कहां पर है ये रेखा ये जो लाइन है एडैश कहां पर है ये भी किस पर है आकी इस paper पर ही है इसी तल पर है और ये line जो डाजिस की direction B1 vector है तो B1 vector भी इस पर ही है कायदे में ये जो line है ये ऐसी line है जो बिंदू A से जारी है और किसी vector B के parallel है तो ये B1 vector भी इसी plane पर होगा या इसके parallel बनाया जा सकता है जो इसको इस तल पर लाया जा सकता है अगर इस पर ना भी हो तो क्योंकि बराबर vector हम यहां draw कर सकते हैं उसके parallel एक vector draw कर सकते हैं तो इस तरह से ये दोनों vector हमारे किस पर आ गए तल पर आ गए तो B1 cross B2 vector जो होगा वो कहां होगा चुकि B1 और B2 दोनों इस तल पर है तो B1 cross B2 दो vectors की cross product क्या होगी 90 degree होगी इस plane पर 90 degree है तो A A dash पर भी 90 degree होगी तो A A dash vector perpendicular होगा B1 cross B2 के और A A vector कितना हुआ A vector हुआ A2 vector भाई O A vector O A dash vector माइनस O A vector A dash का तो यही मतलब हुआ यानि A1 vector या A2 vector माइनस A1 vector या A1 vector माइनस A2 vector एक ही बात है perpendicular हुआ कि इसके B1 cross B2 के और अगर perpendicular होता है तो उनका dot product क्या होता है जीरो होता है तो अगर यह B1 cross B2 dot A1 माइनस A2 vector या A2 माइनस A1 vector इनका dot product अगर 0 आता है तो हम कह सकते हैं कि यह दोनों की दोनों line एक ही plane पर हिस्तित है और इसी को जब मैं 3D की form में convert करूँगी आगर इसको मालीजे A1 vector के आपके coordinate x1, y1, z1 है और इसके vector आपके x2, y2, z2 है a' के और b1 vector आपको दे रखा है a1, i, b2, j, plus c1, k और b2 vector दे रखा है a2, i, plus b2, j, plus c2, k तो इस तरह से जब अभी पीछे बताया था मैंने dot product, triple dot product हो गया यह यानि 3 vector, 2 का cross और 1 का dot तो इनका सीरह सा a2, a, minus a1, कितना होगा? x2, minus x1, y2, minus y1, j, plus z1, z2, minus z1, k तो यह बन जाएगा x2, minus x1, y2, minus y1, z2, minus z1, और a1, b1, c1, a2, b2, c2, बनाबर 0 जो यह condition अगर आती है, तो दो vectors आपके क्या कहे जाएंगे? coplanar, दो lines जो है, वो coplanar कह ली जाएगी, यानि दोनों की दोनों रिखाएं, एक ही समतल पर होगी, यह उसकी condition है यह आपको थोड़े formulae learn करने, साथ-साथ जब मैं question कराऊंगी, आपको और समझाता चला जाएगा, जब question में हम इसको solve करेंगे, तो direct समझा जाएगा, अब next topic पे आते हैं, दो planes के बीच में angles, angles between two planes, दो तलो के बीच कौन, यह आपकी मैंने book ले ली है, यह मैं छोटा लेती हूँ, क्योंकि हमारा camera, यह मैंने, एक तल आपका यह है, यह तल देख रहे हैं, एक तल यह है, यूँ जा रहा है, एक तल यह यूँ है, तो यह आप स्तिती देख लो, एक तल यह जा रहा है, एक तल यह जा रहा है, तो इनके बीच में यह जो कौन है, यह कितना होगा, तो यह कौन निकालना है, एक तल यह चला गया, उपर से नीचे तक, एक तल आपका यह वाला है, यह दिख रहा है आपको, एक तल यह वाला, एक तल यह वाला, इनके बीच बिच में कोण तो दो तल के बीच में कोल निकाल कि है तो अगर हम कहते है एक तल है हमारा क्या ऑर वैक्टर राबर डीवन किस फोर्म में लिया है है मिसल में आर दूसरा तल है r vector dot n2 vector बराबर d2 d2 constant है अगर ये n1 vector unit vector होता तो d1 आपकी मूल बिंदू से दूरी होती अगर ये n unit नहीं है तो ये मूल बिंदू से दूरी नहीं है बलकि मूल बिंदू से दूरी निकालने के लिए n vector का n1 vector का जो modulus है उससे divide करेंगे तो ये दूरी निकलेगी फिलाल तो ये n1 vector क्या है उस पहले वाले समतल का पर लंब ये दूसरे वाले समतल पर लंब वापिस आईए ये आपका पहला factor है ये ये पहला plane है ये दूसरा plane है यहाँ दिख रहा आपको और इनके बीच में 90 degree का कूण निकालना है तो अब मैंने इस पर क्या किया कूण कै इस पर एक लाइन यूँ डाउ करे इस पर एक लाइन डाउ करी अभी यूँ होगा तो इन दोनों लाइन की बीच का कूण तो ये जू पाइंट है इसको मैं कुछ माल ली तो अम्मसको यू दिखा रही हो आपको को ये ये लाइन है जहां दोनों की दोनों आपका plane टच कर जब एक plane यह आएगा एक plane यह जब यह दोनों एक दूसरे को काटेंगे तो यह आपकी यह line बन गई है जहाँ पर ही मेरे heart touch हो रहे तो इसले की यह line है और यह पूरा आपका plane है पहला plane और यह आपका दूसरा plane थोड़ा सा समझ्येगी कोशिश कीजिए क्योंकि 3D को 2D पर आपका equation दे रखी यह दूसरा वाला plane है यह कोंड theta है तो यह theta निकालना है अब यह एक line है मारी इस पे यह n1 vector क्या होगा यह let's suppose यह point A था यह AB line है तो AB line पहले वाले plane में है AC line दूसरे वाले plane में है तो यह n1 vector क्या है n1 vector ऐसा vector है जो इस plane पर 90 degree का कोंड बनाता है तो जब n1 vector तो n1 vector के parallel एक vector खीचा गया जो B से होकर गुजडता है तो यहां से एक line कीची तो यह 90 degree का कोंड बना इस तरह से n2 vector जो है n2 vector क्या होगा आपका इस दूसरे वाले plane पर 90 degree का कोंड बनाता है तो C से अगर मैं एक 90 degree का कोंड बनाती हूं यहां 90 degree का कोंड बनाती हूं तो यह निश्य तोर पे यह vector n2 vector होगा यह vector n1 vector होगा और यह दोनों जहां मिले यह point let suppose D है तो A, B, D, C यह आपका एक तरह से क्या बनाती है अच्छा तरूज बनी है उसमें यह 90, 90 है यह कितना है थीटा है तो यह कितना हूँआ 180 माइनस थीटा तो अगर कोंड थीटा निकालना हो तो cos थीटा और cos 180 माइनस थीटा में क्या फरकाता है कि यह minus times होता है दोनों बराबर नहीं होते सिर्फ minus times का फरकाता है इसलिए कोंड थीटा निकालो तो 180 माइनस थीटा अपने आप निकल जाएगा तो अगर यह acute हुआ तो यह obtuse होगा और अगर यह obtuse हुआ तो यह acute होगा यानि यह 90 degree से उपर हुआ तो यह 90 से कम होगा तो हमें 90 degree से छोटे वाला कोंड चाहिए क्योंकि तो अब काईदे में हम यह 180 माइनस थीटा निकालते हैं तो cos 180 माइनस थीटा किसकी बीच में है वेक्टर n1 और वेक्टर n2 के बीच में ह तो हम कह सकते हैं n1.n2 वेक्टर कितना होगा n1 का modulus n2 का modulus cos 180 माइनस थीटा तो यह हो गया cos 180 माइनस थीटा बन गया माइनस थीटा तो माइनस थीटा हुआ आपका n1.n2 अपान n1.n2 का modulus दो नुकर तो cos थीटा बेसिकली माइनस थाइम तो अगर मैं modulus आई ले लूँ यानि plus को ध्यान में रखूँ तो इस तरह से दो रेखाओं के बीच में जो कोण आएगा दो प्लेंस के बीच में जो कोण आएगा उसका सूत्र यह होगा तो यह डारेक्ट सूत्र हो गया और इस ही को जब हम Cartesian form में convert करेंगे तो n1 vector Cartesian form में यही समी करण किस तरह से आएगा a1x plus b1y plus c1z बराबर या plus d1 बराबर 0 ले लो इसको दूसरे form में लेंगे तो a2x plus b2y plus c2z plus d2 बराबर 0 तो यहां n1 vector जो है वो basically क्या हुआ a1i plus b1j plus c1k यह होगा इसी तरह से n2 vector तो अगर आप इसको Cartesian form में convert करेंगे तो यह होगा आपका जब दोनों का dot product लेंगे इसका और इसका और n2 का कितना है a2i plus b2j plus c2k तो यह होगा n1 dot n2 हो आपका होगा a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 upon n1 cap का modulus a1 का square plus b1 का square plus c1 का square फिर यह होगा a2 का square plus b2 का square प्लस c2 का square तो यह आपका हो गया सूत्र एंगल निकालने का आज इतना ही कीजिए इसे थोड़ा सा बचावा पाट और अगली exercise अगले वीडियो में थैंक्यू